Copy Robot. जैसे कि गाइस आप लोग जानते होंगे कि जो Copy Robot है वो हमें दो एनिमेशन में देखने को मिलता है, एक है Perman और दूसरा है डोरेमोन। क्योंकि गाइस जो उसके राइटर है वो है फुजिको फूजी, दोनों एनिमेशन को फुजिको फूजी ही लिखते हैं। इससे कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसके अंदर मैंने बोला था कि अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला Perman के तो मैं Copy Robot पे भी वीडियो बनाऊंगा। तो फाइनली मैं आ चुका हूँ Copy Robot के वीडियो के साथ। Well what's up guys, it's me Trio and let's begin with new video. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे Copy Robot को Real Life में बनाया जा सकता है, क्या ये Possible है या फिर नहीं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो गाइस सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि आखिर Copy Robot काम कैसे करता है। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि जो Copy Robot है वो एक स्मॉल रोबोट है जिसका जो सर है वो गोल रहता है और नाक की जगह रेड कलर का स्विच लगा रहता है। अगर आप रेड कलर के स्विच को दबाते हो तो Copy Robot आपको कॉपी कर लेता है। लेकिन गाइस कॉपी करने के साथ साथ वो ऐसी बहुत सारी चीज़ें भी कॉपी करता है जो अनबिलीवेबल है, जैसे कि आपकी ब्रेन की इन्फॉर्मेशन। अगर आपको बचपन की बातें कुछ याद है तो Copy Robot को भी याद रहेंगी। वो खुद को आप समझेगा, वो समझेगा ही नहीं कि मैं एक रोबोट हूँ, वो समझेगा कि मैं एक ह्यूमन हूँ। हाँ ये मेरा भाई है, रोबोट भी समझेगा वो मेरा भाई है। इतनी अच्छी तरह से Copy Robot कॉपी करता है। आपका टैलेंट भी कॉपी कर लेगा, जैसे कि आपको सिंगिंग में इंटरेस्ट है तो उसको भी सिंगिंग में इंटरेस्ट रहेगा। Just like a mirror, A to Z सब कॉपी कर लेता है। तो अगर आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से Copy Robot को Real Life में बनाने की कोशिश की जाए तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि जो Copy Robot है वो एक छोटा सा रोबोट रहता है और उसे एकदम बड़ा इंसान दबाता है तो अचानक से छोटा सा रोबोट बड़ा बन जाता है। और एक सिर्फ बटन दबाने से Copy Robot को सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है हमारे ब्रेन से ए टू जेड, और वो इस तरह से कॉपी करता है कि हम भी नहीं पहचान सकते। लेकिन फिर भी अगर आज की टेक्नोलॉजी से कोशिश किया जाए तो बनाया जा सकता है, पर सेम टू सेम नहीं रहेगा, थोड़े बहुत डिफरेंस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो Copy Robot है वो इमेजिनरी है और Real Life में डिफरेंट रहेगा। तो अगर Real Life में Copy Robot बनता है तो वो Copy Robot जैसा नहीं रहेगा, वो ऐसे रहेगा कि हमें खुद क्रिएट करना पड़ेगा, हमें खुद का फेस कलर उसको देना पड़ेगा, जो कपड़ा हम पहनते हैं उसको देना पड़ेगा। Just like a robot movie. तुमने एक बार रोबोट मूवी तो ज़रूर देखी होगी, जिसके अंदर क्या होता है कि जो रजनीकांता सर है वो एक साइंटिस्ट रहते हैं और वो एक रोबोट को क्रिएट करते हैं और उसको खुद का लुक देते हैं। तो Real Life में भी ऐसा हो सकता है कि एक रोबोट रहे जिसको हम खुद का लुक दें, उसके अंदर अपनी इन्फॉर्मेशन डाल दें जो हमें याद है, कौन हमारे डैड है, कौन हमारा दुश्मन है, मतलब ये सब किया जा सकता है। एक रोबोट के अंदर डाल दिया जाए इन्फॉर्मेशन, उसको खुद की वॉइस दे दी जाए, और अपना बिहेवियर दे दिया जाए तो हो सकता है। लेकिन वो ऐसे नहीं हो सकता है कि एक छोटा सा रोबोट हो जिसका नाक का बटन दबाए और अचानक से बड़ा हो जाए। लेकिन आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से बस इतना ही हो सकता है कि हमें खुद क्रिएट करना पड़ेगा और इसके अंदर भी ना बहुत ज़्यादा पैसे लगेंगे। तो आगे चल के अगर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी आती है तो बहुत पैसे लगेंगे उसके लिए और इसको सिर्फ अमीर लोग इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि उनको मीटिंग्स में जाना है तो अपनी जगह उस रोबोट को भेजेंगे, तो ऐसे इस्तेमाल करेंगे और बहुत ज़्यादा महंगा होने वाला है मेरे को ऐसा लगता है। क्योंकि यार एक रोबोट को क्रिएट करने में कितना पैसा लगता है और अभी भी हमारी जो रियल वर्ल्ड की टेक्नोलॉजी है और रोबोट में अभी भी बहुत पीछे है, अभी भी इतनी ग्रो नहीं हुई है कि हमें ऐसा कोई रोबोट मिल जाए। तो कैसा लगा वीडियो? वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलता हूँ नए वीडियो में। तब तक के लिए गाइस चलिए बाय। और देखो यार अपने मम्मी पापा के संस्कार comment में मत दिखाना, इन शॉर्ट बैड वर्ड्स मत देना। तुम comment कर सकते हो नेक्स्ट वीडियो के लिए कि क्या बनाऊँ, इंटरेस्टिंग सा एक टॉपिक दो। और देखो गाइस बहुत जन का सोचना अलग हो सकता है, लेकिन मेरी थॉट के हिसाब से यही रहेगा। और तुम्हारा क्या कहना है comment बॉक्स में ज़रूर बताना।